कर दिया है हां तबच्छो रैप्ली कॉन अगैडमी के यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज सत्र तारी को अपना मॉर्णिंग सिफ्ट का और इवनिंग सिफ्ट का भी एक्जाम हो चुका है तो अभी मॉर्णिंग सिफ्ट के पेपर के कुछ कोशन्स मेमोरी बे बता सकते हो यहां कोई कोशन्स जो है अमारे पास नहीं आ पाया है वह आप कमेंट वॉक्स में बता सकते हो पार्ट एस थोड़ा सा स्रूप कर लेते हैं मन पार्ट ए में एक कोशन्स था जो कुछ इस तरह से था टू की पॉवर ए मल्टिप्लाई था फाइब की पॉवर भी बराबर कुछ दे रखाता को कुछ नम्मर भी रखाता है यहां पे ना कुछ फाइब अंडर के लाग हो था यहां पे तो इसमें आपको पूँचा था कि a प्लस b जो है इसकी वैल्यू क्या होगी तो आपको वैसे तो यह डारेक्ट आप सॉल्व कर सकते थे जैसे आप सोच उसमें आंसर जैसे 2, 3, 4, 5 वैसे दे रखा है तो इसका जो आंसर होगा यह तो होगा कितना a प्लस b बराबर 2 और 3, 5 हो जाएगा है ना जैसे अगर आप 2 की पॉवर 2 लगाते हो इन्टू 5 की पॉवर 3 लगाते हो तो यह तो हो जाएगा 4 और यह हो जाएगा 125 तो इस तरीके से यह आजाएगा आपका 5 100 तो इसका आंसर जो भी है 5 आएगा ना option के according उसको देख लेना और एक question जो था इसमें आपको दे रखा था की कुछ गाए और कुछ क्या है बतक है ना तो आपको दे रखा था की total 33 तो head है कितने head and total 33 head है और 84 लैक्स है तो आपको यह बताना था इस question में कि गाए कितनी है उसमें और बतक कितनी है तो जैसे आपको पता हुआ कि सर तो सब के पास में एक होता है गाए के पास में भी एक होगा और बतक के पास में भी एक होगा लेकिन अगर ऐसे टेकल किया जा सकता था आप माना की जैसे बतक आपने कितनी मान ली एक्स मान ली आपने तो फिर गाय कितनी हो जाएंगी 33-x क्योंकि दौनों जोड के कितने होने चाहिए 33 होने चाहिए न तो अगर बतक आपने x मानी है तो इनके पैर कितने हो जाएंगे एक बतक के कितने पैर होते है 2 पैर तो ये पैर हो जाएंगे 2x और गाय जो है इसके कितने पैर होते है 33-x ये आपको इसमें 4 का मिल्टिप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि एक गाय के कितने पैर होते हैं 4 पैर होते हैं तो ये solve करने पर हो जाएगा 132 माइनस 4x अगर ये तो टोटल बतक के पैर होगे ये टोटल गाय के पैर होगे अगर इन दोनों को add करें तो कितना आना चाहिए 84 आना चाहिए इसमें question में दे दिया है आपको तो 2x प्लस 132 माइनस 4x बरावर 84 आना चाहिए तो 4x और 2x करोगे तो ये बचेगा माइनस के 2x और ये बचेगा उधर जाके माइनस के कितना हो जाएगा 16 और 32 48 तो ये हो जाएगा माइनस के 48 तो x की value क्या आई 24 अब x अपनने क्या मान रखाता बतक तो बतक कितनी हो गई 24 गाए कितनी मानी थे अपनने 33 मानी थे अपनने 33 मानस x तो 33 में से 24 गटाओ कितना बचेगा 9 9 हो जाएगा ना तो उसमें आपको question में पूंचाता है कि गाए का और बतक का ratio क्या है तो गाए कितनी है 9 बतक कितनी है 24 तो ये 3 से कट कर लो ये बचेगा 3 और ये बचेगा 8 ये आपका answer आ जाएगा ना इस question का जिसका भी 3 by 8 आया है उसका सही है ये आपके part डेके question है दोनो जो भी करके आया है उसके सही है एक question और था इससे मिलता जुलता ये question था यहाँ पर कुछ 3 पॉइंट दीते आपको ये था S1 पॉइंट यहाँ पर था S2 पॉइंट और यहाँ पर था S3 पॉइंट अगर इस दर से पानी का फिलो होता है तो आपको कुछ statement दिये गएते है आपको दिया गया था कि S1 पर बार्टर का प्रेशर ज्यादा होगा S1 पॉइंट पर बार्टर का प्रेशर ज्यादा होगा S1 यह आपको दिया था कि S1 से S3 की और गठेगा फिर कुछ दिया था आपको कि S1 पर पहले बढ़ेगा फिर गठेगा और एक option में था एक option में था यहां पर S2 पर water का pressure ज़्यादा होगा और एक option में था S2 पर water का pressure कम होगा तो एक उसमें physics में एक बर्नूली की प्रमे आती थी इसमें रहता था आपका P1 V1 क्या रहता था था constant रहता था न मतलब इसका यह हो गया कि जहां पर area कम होगा वहां पर दाब क्या हो जाएगा pressure क्या हो जाएगा जादा हो जाएगा ना तो यहां पर देखो area क्या हो गया है कम हो गया इस वजए से यहां पर क्या हो जाएगा प्रेशर यादा हो जाएगा ना तो कुछ लोग इसको गलत कर करके आगे कि यहां पर रहे तो कम होगा जब कि ऐसा नहीं नहीं है क्या होगा इसमें हैश to travel में प्रेशर हाइ होगा समझ्हुंढत तो यह 3 कॉश्चन पा में टेक थे अगर आपको किसी question के answer में mistake लगती है तो आप comment box में बता सकते हो मैं अपनी तरफ से इनको randomly कुछ भी number देता हूँ ताकि आपको कुछ दिखकता है तो आप question के number से ना बता सको comment में एक था triangle वाला ट्राइंगल में आपको दे रखा था कि यह triangle जो है इसकी जो सबसे smallest side है वो 5 cm की है और बाकी की जो इसकी side है वो समांतर सिरेणी में है बाकी की जो side है वो समांतर सिरेणी में है समांतर सिरेणी का मतलब यह है कि अगर यह 5 की है एक side चोटी वाली तो बड़ी वाली 6 की हो सकती है यह 7 की हो सकती है अगर चोटी वाली 5 की है अगर इससे बड़ी वाली 7 की है तो इससे बड़ी वाली कितने की हो जाएगी 9 की मतलब अंतर जो है क्या रहना चाहिए शेम रहना चाहिए न ऐसी अगर आप छोटी वाली 5 की मान रहे हो बड़ी वाली 8 की मान रहे हो तो इससे बड़ी कितने की हो जाएगी 5 3 8 और 8 3 11 अगर आपने छोटी वाली 5 यह मान यह 9 तो next वाली 5 प्लस 4 9 और 9 प्लस 4 13 होगा 5 7 9 5 3 8 11 9 और 4 13 हो गया अगर आपने इसको मानना है 5 इसको मानना है 10 मानना पड़ेगा 5 प्लस 5 10 अब next क्या हैगा 15 तो यहां तक आप देखते हो तो यहां तक जो है यह यहां तक तो एक समानतर सिरेणी चल रही है लेकन यहां से अगर आप आगे जाते हो तो अब यह समानतर सिरेणी की बजाए अभी आपको लगने लगगा कि एक गुड़तर सिरेणी बन गई है जैसे यह था 5 एड किया इसमें अभी इसमें भी 5 एड किया लेकर यहां से आगे जब आप चलोगे ना तो जैसे आपने किया 5 यहां से आजाएगा आगे 11 और यहां से आगे आजाएगा 16 तो अब आपको ऐसा लगने लग जाएगा कि एक गुड़ोत्तर स्रेडी बन गई है तो अपने इसका आंसर जो है यहां तो फाइब होना चाहिए मतलब एक दो तीन चार पांच यहां अगर फाइब नहीं है तो फिर क्या होगा इसका अंसर एक इन्फाइनाइट होता है ना उ बागी फिर जो फाइनल आंसर की में है वो सही माना जाएगा अच्छा एक कोशन जो था यह घड़ी देगी थी आपको और आपको पूंचा था कि यह तो तीन बज़े हैं और तीन बज़ के टाइम दे रखा था कुछ ऐसे पंद्रह मिनट यह कोशन था तो अब काफी बच्चेओं को लगा कि तीन बज़ के पंद्रह मिनट पर तो जो जो दोनों गड़ी ऐसे होंगी एक दूसरे के उपर ओवरलैप करेंगे न तो जातर बच्चे इसका आंसर जीरो डिगरी करके आ गए लेकिन ऐसा नहीं होगा है न देगो कैसे नहीं होगा जब एकज़ेक्ट तीन बज़ते हैं तो उस टाइम पर जो आवर वाली गड़ी होगी वो तो फिक्स्तीन पर होग तो यह जब तक तीन वाले उस पर आएगी मिनट वाली तब तक क्या गंटे वाली यहीं मनी रहेगी यह तो थोड़ा आगे चली जाएगी न तो यह कितना आगे जाएगी आप इसको फॉर्मले से भी निकाल सकते हो बैसे तो इसका आंसर जो है सेवन पॉइंट फाइव डि सर्क लगा देता है इसका मदलब 60 मिनट बरावर 360 डिगरी का ट्रेवल करती है तो एक मिनट में कितना करेगी 360 वट्टे 60 वरावर कितना गया 6 डिगरी में लग जो मिनट वाली सुई है वो एक मिनट में 6 डिगरी ट्रेवल करती है अच्छा अगर बात आबर वाली की करें तो आबर वाली जो होती है आपको बता है यहां से यहां तक आने में इसको कितना टाइम लग जाता है 12 गोंटे लगते है 360 360 fought degree में कितने गोंटे लगते है इसको 12 गोंटे लगते है तो कितना गया यह 30 डिगरी मतलब एक आहर में कितना गया 30 डिगरी का उइंगल बनाएगी एक आवर में तो अगर एक मिनट की बात करें तो एक आवर में आपको बता है साट गंटे होते हैं तो एक मिनट में कितना ट्रेवल करेगी ये आवर वाली सुई तो तीस बट्टे कितना हो गया वन वाई टू डिग्री अब देखो यहां से आप देख लो अभी ये जो है ना मिनट वाली सुई जो है अभी यहां पर है तीन बज़े पर है ना पंद्रे मिनट में कितना ट्रेवल कर जाएगी ये पंद्रे मिनट में कितना ट्रेवल करेगी आवर वाली यहां से देख लो पंद्रे इंटू एक गंटे में कितना करती है 1 by 2 तो 1 by 2 करोगे तो कितना हो जाएगा 7.5 degree क्योंकि वो जब तक यहां पर आएगी 3 वज़े तब तक वो कितना चली जाएगी आगे 7.5 degree आगे चली जाएगी तो इस वज़े से जो angle create होगा वो ऐसे होगा कौन सी उपर रहेगी मिनट वाली है गंटे वाली तो देखो गंटे वाली तो थोड़ा सा नीचे आजाएगी और मिनट वाली यहां पर आजाएगी तो यह जो angle बनेगा यह कितना बनेगा 7.5 degree का तो यह थोड़ा सा गलत फहमिए दिमाग में से निकालनी है हेग्जाओन के सभी angle का total sum कितना होगा यह होगे आपका हेग्जाओन है तो हेग्जाओन कोई सा भी save हो एक formula note करना है आपको n-2 into 180 degree अभी हेग्जाओन में कितनी side होती है 6 side होगी तो n की क्या value पूट करनी है आपको 6 minus 2 180 कितना होगया 4 into 180 करोगे तो 720 degree जो भी 720 degree करके आया है उसका answer सही है यह होगे आपका हेग्जाओन के सभी angle का sum अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप like, share, comment, subscribe कर सकते हो और अभी आप अपना कोई question वेजना चाहते हो तो दिये गए नंबर पर whatsapp भी कर सकते हो 7, 8, 9, 1, 1, 2, 1, 2, 5, 3 अगर किसी question की answer में mistake लगती है तो वो भी acceptable है ना उसको change किया जाएगा अगर आपको कोई गलत लगता है तो एक यह पार्क का question था ऐसे तागी कोई यहांसे दोडना शुरू करता है तो यह 40 second में इसका पूरा round लगा देता है ना इसका और यह कोई दूसरा है यहांसे जब दोडना शुरू करता है पूज़ डायरेक्शन में तो 15 second बाद में यह दोडनों एक दूसरे से मिलते हैं यह कितने टाइम बाद में मिल जाता है यहां पर यह तो इदर से दोड़ना शुरू करेगा और यह इदर से दोड़ना शुरू करेगा तो 15 सेकंड बाद में दोनों मिल जाते हैं इसका मतलब यह है कि जो यह जो आदमी है इसकी स्पीड थोड़ी सी जादा है ना इस वाले से यह फ़स्ट वाला था यह सैकंड वाला था इसकी स्वीड जादा है अगर दौनों की बरावर होती तो 20 सेकंड वाद में मिलते यह उदर से आधा आता और यह उदर से आधा यह पंदरे सेकंड पाद में मिल गए इसका मतलब इसकी speed थोड़ी सी क्या है जाद आया न तो मेरे according जो इसका answer है 24 निकल के आया है बाकी जो answer थे एक 30 था एक 37 था वो तो होई नहीं सकते तो बाकी और भी अगर कुछ आता है तो अभी इसको करके देखेंगे बाकी अभी तक के साब से जो है इसका answer 24 second आना चाहिए और कुछ आएगा तो देख लेंगे न अभी बाक में अभी के साब से 24 एक कोशन कुछ इस तरह दिखा था कि अगर speed को बिल्कुल accurate तरीके से लिखा जाए तो एक तो था ऐसे 125 क्लो मीटर पर सेकेंड कुछ ऐसे था एक था 1.25 इंटू 10 क्लो मीटर पर सेकेंड एक था 12.5 ये अंडेड था ये था 12.5 इंटू 10 क्लो मीटर पर सेकेंड एक था 125.00 किलो मीटर पर सेकंड तो अभी मेरे इसाब से इसका अंसर यह होना चाहिए 125.00 किलो मीटर पर सेकंड तो अभी मेमोरी वेश्ट यह 10-11 के लगवग कोशन ही याद है अगर आपको इनके लावा कोई कोशन याद है तो आप दिये गए नंबर पर यहां कमेंट बॉक्स में सेंड कर सकते हो अभी थोड़ा सा यह पार्ट ए का था अभी पार्ट बी पर चर्चा करेंग नेक्स वीडियो में एक कोशन और याद आ गया है बहुत देख लो एक कोशन था कि कोई आदमी 3 किलो मीटर पर आवर की रफ्तार से जाता है तो इस में उसका जो अंतर आता है दोनबार वह वन आवर को अंतर आता है कि इतना आवर का अंतर का डिस्टेंस आ रहा है इसका मतलब इसका आंसर जो है कितना होगा 6 km होगा तो अभी इतने कोशन अपने को याद है बाकी अगर आपको याद है इसके लावा तो आप बेज सकते हो ना बाकी पार्ट बी और सी के लिए नेक्स वीडियो में अभी अपना अपलोड करेंगे बस्के करने बाकी मैं काँड़ करका डहा है विए यहीज़ है विए खोंग टे करेंगे है नेकरेंजन경प करव कला संवर करुम में आप lotta करहा है लाद